नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
cm Hemant का आवास घेरने जा रहे प्राथमिक शिक्षकों को पुलिस ने रोका। अखिल Jharkhand प्राथमिक शिक्षक संघ के बैनर तले मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का आवास घेरने जा रहे प्राथमिक शिक्षकों को पुलिस ने राजधानी Ranchi स्थित मोराबादी मैदान में ही रोक दिया। शनिवार को राज्य भर से प्राथमिक शिक्षक मोराबादी मैदान से सीएम आवास का घेराव करने जा रहे थे। मैदान से कुछ ही दूरी वे आगे बढ़े थे कि पुलिस ने उन्हें बैरिकेडिंग करके आगे बढ़ने से रोक दिया। बता दें, अखिल Jharkhand प्राथमिक शिक्षक संघ के बैनर तले चार सूत्री मांगों के समर्थन में प्रदर्शन कर रहे हैं। संघ के विजेंद्र चौबे ने कहा है कि इस प्रदर्शन को लेकर पहले ही सारी तैयारी की जा चुकी थी। पुलिस ने रूट भी तय कर दिया था, फिर भी आज हमें पुलिस ने क्यों रोका, हमें नहीं मालूम। उन्होंने कहा है कि जब तक हमारी बात खुद मुख्यमंत्री नहीं सुनते, हम यहीं डटे रहेंगे। सरकार हमारे साथ हमेशा भेदभाव करती रही है। हमारी मांगे जायज़ है और इससे सरकार मुंह नहीं फेर सकती। Jharkhand में ठंडी पछुआ हवा की वजह से पिछले दो दिनों से तापमान नीचे गिरा हुआ है, जिससे लोगों को ज़्यादा ठंड महसूस हो रही है। Ranchi मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार पिछले 24 घंटे में डाल्टनगंज सबसे ठंडा रहा। यहाँ का तापमान 9.2 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। वहीं पश्चिमी सिंहभूम का चाईबासा सबसे गर्म रहा। यहाँ अधिकतम तापमान 29.8 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। बता दें, पिछले 24 घंटे में Ranchi का अधिकतम और न्यूनतम दोनों तापमान सामान्य से कम दर्ज किया गया है। Ranchi का अधिकतम तापमान सामान्य से 0.3 डिग्री सेल्सियस कम, वहीं 25.8 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान सामान्य से 1.7 कम 11.4 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। मुख्यमंत्री सारथी योजना के तहत तीन साल में दो लाख युवाओं को रोजगार के लिए ट्रेनिंग का लक्ष्य। Jharkhand सरकार ने राज्य के युवाओं को निःशुल्क तकनीकी और रोजगार परक प्रशिक्षण देने के लिए मुख्यमंत्री सारथी योजना शुरू की है। योजना के पहले चरण में आगामी तीन वर्षों में दो लाख युवाओं को रोजगार परक ट्रेनिंग देने की लक्ष्य तय किया गया है और इसके लिए कुल बाईस सौ तिरसठ करोड़ रुपए की राशि खर्च की जाएगी। राज्य सरकार के श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग ने इस योजना को लागू करने का जो संकल्प जारी किया है, उसके मुताबिक वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में छः सौ इकसठ करोड़, द्वितीय वित्तीय वर्ष में सात सौ चौंसठ करोड़ और तीसरे वित्तीय वर्ष में आठ सौ अड़तीस करोड़ रुपए की राशि खर्च की जाएगी। इस योजना के तहत 18 से 35 वर्ष की उम्र तक के युवाओं को गैर आवासीय ट्रेनिंग की जाएगी। आरक्षित वर्ग में 50 वर्ष की उम्र तक के लोग इसमें दाखिला ले सकेंगे।
Jharkhand में 31 दिसंबर 2019 तक बने भवन होंगे नियमित। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर नगर विकास एवं आवास विभाग ने राज्य के शहरी क्षेत्र में किए गए अनधिकृत आवासीय निर्माण को नियमित करने की दिशा में कार्रवाई शुरू कर दी है। विभाग के द्वारा इसके लिए अनधिकृत आवासीय निर्माण के अनियमितीकरण के लिए योजना 2022 का प्रारूप तैयार कर लिया है। मुख्यमंत्री ने योजना को सहमति दे दी है। योजना के तहत 31 दिसंबर 2019 के पहले निर्मित आवासीय एवं गैर आवासीय भवनों का नियमितीकरण होगा। शहरी क्षेत्र में किए गए अनधिकृत विचलित निर्माण को नियमितीकरण शुल्क के माध्यम से नियमितीकरण को लेकर Jharkhand अधिनियम 2011 अधिसूचित किया गया था, लेकिन काफ़ी संख्या में लोग इस अवसर का लाभ नहीं उठा सके। फिर सरकार द्वारा अनधिकृत निर्माण को नियमित करने के लिए योजना 2019 अधिनियम किया गया। स्वास्थ्य सहिया से मिले मंत्री बन्ना गुप्ता, मानदेय को लेकर करेंगे बात। Jharkhand में स्वास्थ्य सहिया अपने अस्थायी मानदेय को लेकर पिछले तीन दिनों से Ranchi के मोराबादी मैदान में प्रदर्शन कर रहे हैं। इनकी मांग है कि उन्हें वेतन के रूप में कम से कम अठारह हजार रुपये प्रति माह दिए जाए। इसके अलावा उन्हें राज्य स्तर कर्मचारी की सुविधा दी जाए। उन्होंने बताया है कि कोरोना काल में उन्होंने जिस प्रकार से काम किया है, उसके लिए अभी तक प्रोत्साहन राशि भी मुहैया नहीं कराया गया है। Jharkhand में स्वास्थ्य सहायक अपनी मांगों को लेकर Ranchi के मोराबादी मैदान में प्रदर्शन कर रहे हैं। तीन दिवसीय धरना प्रदर्शन में सहायक की समस्याओं को सुनने के लिए स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता मौके पर पहुंचे। इसके दौरान उन्होंने कहा है कि सहायक बहनें स्वास्थ्य व्यवस्था की रीढ़ हैं। Jharkhand सरकार इनकी हर मांग को पूरा करने के लिए गंभीर है। इसे लेकर वे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री और केंद्र की सरकार से भी बात करेंगे। Jharkhand के नक्सल प्रभावित गढ़वा में 120 टिफिन बम और आईडी बरामद। Jharkhand के बुढ़ा पहाड़ पर चल रहे नक्सल विरोधी अभियान के दौरान शनिवार को पुलिस को एक और बड़ी सफलता हाथ लगी है। जानकारी के अनुसार नक्सलियों का गढ़ कहे जाने वाले गढ़वा जिला के भंडरिया थाना अंतर्गत बुढ़ा पहाड़ के आसपास के क्षेत्रों में सुरक्षा बलों द्वारा लगातार सघन सर्च अभियान चलाया जा रहा है। इस दौरान नक्सलियों द्वारा सुरक्षा बलों को नुकसान पहुंचाने की मंशा से छुपा कर रखे गए भारी संख्या में गोला बारूद, आईडी और टिफिन बम सहित अन्य सामग्री बरामद हुई है। जानकारी के अनुसार शनिवार को बुढ़ा पहाड़ के बीहड़ जंगलों में कोबरा 203 की टीम एक व दो बटालियन, सीआरपीएफ एक सौ बहत्तर बटालियन, सीआरपीएफ बासठ बटालियन सहित Jharkhand जगुआर के संयुक्त टीम द्वारा सघन सर्च अभियान चलाया जा रहा था। इस दौरान जोकपानी जंगल में छुपा कर रखे गए विस्फोटक सामग्री की बरामदगी की गई। ईडी की कार्रवाई से बढ़ा राजस्व, साहेबगंज में ईडी दफ्तर खोलने की सलाह। एक हजार करोड़ की अवैध खनन मामले में ईडी के Ranchi एयरपोर्ट रोड स्थित क्षेत्रीय कार्यालय में गत 17 नवंबर 2022 को ईडी की पूछताछ में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भी समानांतर प्रश्न किया और जवाब दिया। करीब 10 घंटे की पूछताछ के दौरान मुख्यमंत्री व ईडी के अधिकारियों ने कई ब्रेक भी लिए।
इस दरमियान इधर उधर की बातें भी हुई। ईडी सूत्रों के अनुसार मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से पूछताछ के दौरान मुख्यमंत्री ने कहा है कि ईडी की हाल के दिनों में हुई अवैध खनन के विरुद्ध कार्रवाई के बाद खनन से Jharkhand सरकार को बेहतर राजस्व की प्राप्ति हुई है। मुख्यमंत्री ने ईडी को सुझाव दिया है कि वे अपना एक कार्यालय साहेबगंज में भी खोल ले, इससे सरकार के राजस्व की वृद्धि होगी। Jharkhand में पचास हजार शिक्षकों की बहाली पर बोले मंत्री जगरनाथ महतो। Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने शनिवार को बोकारो स्थित अपने गांव अलारगो में बातचीत में पचास हजार शिक्षकों की बहाली, बीजेपी उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान और निशिकांत दुबे पर अपनी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा है कि हेमंत सोरेन सरकार के खिलाफ भाजपा की बड़ी साजिश है। भारतीय जनता पार्टी चुनाव के बाद से ही लगातार सरकार के खिलाफ साजिश कर रही है। कभी खरीद फरोख्त तो कभी सरकारी तंत्र को लगाकर परेशान किया जा रहा है। भाजपा चाहती है कि पूरे देश में किसी का राज नहीं हो। जहां जहां भाजपा सरकार है वहां कोई जांच नहीं चल रही है। जहां गैर भाजपा सरकार है वहां जांच में ईडी, आईडी, सीबीआई लगी हुई है। वहीं शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि सर्वजन पेंशन योजना के तहत सभी को पेंशन मिल रही है। पचास हजार शिक्षकों की बहाली पर कहा है कि इसके लिए नियोजन नीति बनेगी, जैसे बिहार में नीति बनी हुई है। पलामू में दो बीपीओ को शो काज और दो आंगनबाड़ी सेविकाओं को डीसी ने किया बर्खास्त। Jharkhand के पलामू जिला में उपायुक्त ने शनिवार को बीपीओ और आंगनबाड़ी सेविकाओं के खिलाफ कार्रवाई की है। डीसी ने दो बीपीओ को कारण बताओ नोटिस जारी किया, जबकि दो आंगनबाड़ी सेविकाओं को बर्खास्त कर दिया है। पलामू के उपायुक्त ने सभी बीडीओ व जिला स्तरीय पदाधिकारियों संग बैठक करने के बाद यह कार्रवाई की है। आदित्यपुर में रेलवे ट्रैक के पास मिट्टी धंसने से दो महिलाओं की मौत। जमशेदपुर से सरायकेला खरसावां जिला के आदित्यपुर में रेलवे ट्रैक के पास मिट्टी धंसने से दो महिलाओं की मौत हो गई है। एक महिला आदित्यपुर मूल रूप से चाईबासा की रहने वाली है, जबकि दूसरी महिला चांडिला की रहने वाली है। आदित्यपुर के विद्युत नगर में दोनों महिलाएं रहती थी। घर की लिपाई पुताई के लिए मिट्टी लाने रेलवे लाइन के किनारे गई थी। बताया गया है कि आदित्यपुर थाना अंतर्गत वन भूमि पर बसे विद्युत नगर की दो महिलाएं मंजू सवैया व टुनटुन की मौत मिट्टी धंसने से हो गई है। कुर्मियों को एसटी का दर्जा देना ही होगा, सुदेश महतो। कुर्मियों को अनुसूचित जनजाति एसटी का दर्जा मिलना ही चाहिए, यह उनका हक है। आज़ादी के बाद आदिम जनजाति की सूची में कुर्मी भी हुआ करते थे। उन्नीस सौ इक्यावन की जनगणना में कुर्मियों को इस लिस्ट से बाहर कर दिया गया। उन्हें क्यों बाहर किया गया, इसकी कभी जानकारी नहीं दी गई। अब अगर वे फिर से अपना हक मांग रहे हैं तो उन्हें उनका अधिकार मिलना ही चाहिए। ये बातें all Jharkhand student union supremo Sudesh Mahato ने बातचीत के क्रम में कही है। सुदेश महतो Jharkhand के गृह एवं खेल मंत्री भी रह चुके हैं। इसके अलावा भी उन्होंने Jharkhand के राष्ट्रीय जनतांत्रिक संगठन सरकार में कई विभागों के मंत्री भी रह चुके हैं।
Jharkhand पहुँचने लगे विदेशी मेहमान। Jharkhand के हजारीबाग जिला के छड़वा डैम और गोंदा डैम में विदेशी पक्षियों का आना शुरू हो गया है। हर वर्ष सर्दी के मौसम में ये पक्षी Jharkhand आते हैं। साइबेरिया से करीब ग्यारह हजार किलोमीटर की दूरी तय करके ये प्रवासी पक्षी Jharkhand आते हैं। सूर्योदय के बाद से शाम लगभग पाँच बजे तक जलाशय में रहते हैं। इन पक्षियों का आगमन अक्टूबर और नवंबर के महीने में ही होता है। वहीं मार्च और अप्रैल के बीच में ये विदेशी मेहमान फिर अपने घर लौट जाते हैं। पलामू में अवैध खनन, आठ क्रेशर संचालकों पर प्राथमिकी दर्ज। Jharkhand और बिहार की सीमा पर स्थित पलामू जिला में खनन पदाधिकारी ने अवैध खनन, भंडारण एवं परिवहन के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की है। खनन पदाधिकारी आनंद कुमार ने आठ क्रेशर को सील कर दिया है। तिरपन सौ सी एफ टी बोल्डर, बाईस हज़ार पाँच सौ सी एफ टी स्टोन एवं तेरह सौ सी एफ टी डस्ट को जब्त कर लिया है और आठ क्रशर संचालकों पर पांकी थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई है। ये सभी क्रशर पांकी थाना क्षेत्र के अलग अलग हिस्सों में अवैध रूप से संचालित किए जा रहे थे। दिसंबर के पहले हफ्ते नक्सली हिंसा की आशंका। भाकपा माओवादी का दस्ता इन दिनों पीपुल्स लिबरेशन गुरिल्ला आर्मी की बाईसवीं वर्षगांठ की तैयारी में जुट गया है। प्रत्येक वर्ष दो से आठ दिसंबर तक नक्सली यह वर्षगांठ मनाते हैं। इस दरमियान वे इस प्रयास में रहते हैं कि सुरक्षा बलों को चोट पहुंचाए। इसे देखते हुए पुलिस भी अलर्ट है और नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में अपनी खुफिया एजेंसी को सक्रिय कर दी है। पुलिस मुख्यालय को भी पीएलजीए के वर्षगांठ की सूचना है और बहुत जल्द ही सभी जिला को एक विविध अलर्ट जारी होगी। Jharkhand प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के सदस्य सचिव पर कार्रवाई का आदेश। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने एक कंपनी को पर्यावरणीय मुआवजा में छूट दिए जाने पर Jharkhand राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के निर्णय पर हैरानी जताई है। ट्रिब्यूनल ने पर्यावरणीय कानूनों और सुप्रीम कोर्ट के आदेशों की अवहेलना करने के लिए बोर्ड से सदस्य सचिव यतीन्द्र कुमार दास के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई करने का निर्देश राज्य के मुख्य सचिव को दिया है। एनजीटी ने अपने आदेश में कहा है कि सदस्य सचिव की ओर से ऐसा किया जाना कानून की उनकी पूर्ण अज्ञानता और अवहेलना को दर्शाती है। Jharkhand नगर निकाय चुनाव में पिछड़ों की हकमारी। आजसू पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष सुदेश महतो ने कहा है कि झूठ की बुनियाद पर खड़ा संगठन आज राज्य का नेतृत्व कर रहा है। जिस पार्टी ने Jharkhand आंदोलन को लटकाने और भटकाने का काम किया, उसने अब खतियान तथा आरक्षण जैसे गंभीर एवं संवेदनशील विषय को भी लटका दिया। शनिवार को पार्टी के केंद्रीय समिति की बैठक में उन्होंने कहा है कि खतियान आधारित स्थानीय एवं नियोजन नीति तथा आरक्षण के विषय पर आजसू पार्टी शुरू से ही मुखर रही है। दूसरी तरफ वर्तमान राज्य सरकार ने नगर निकाय चुनाव में भी पिछड़ों की हकमारी की है। बैठक को संबोधित करते हुए सांसद चंद्र प्रकाश महतो ने कहा है कि आज राज्य की स्थिति किसी से छिपी नहीं है।
Jharkhand में पिछड़ों का आरक्षण कोटा बढ़ाने से भाजपा आजसू की उड़ी नींद। राजनीति में जातीय समीकरण को साधना आवश्यक है। जिस समुदाय की जितनी ज़्यादा संख्या होती है उसी मुताबिक उसे प्राथमिकता देने की परंपरा है। Jharkhand भी इससे अछूता नहीं है। बता दें, यहाँ भी विभिन्न समुदायों का समीकरण साधने में सभी दलों के बीच जोर आजमाइश चल रही है। फिलहाल इसमें सत्तारूढ़ झामुमो कांग्रेस राजद गठबंधन आगे निकल दिख रहा है। आदिवासी केंद्रित राजनीति को विस्तार देते हुए सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने पिछड़ा वर्ग के आरक्षण प्रतिशत को 14 से बढ़ाकर 27 प्रतिशत करने के अनुशंसा संबंधित विधेयक विधानसभा से पारित किया है। पिछड़े वर्गों के संगठनों की यह पुरानी मांग है। इन संगठनों का दावा है कि Jharkhand में पिछड़ा वर्ग की आबादी पचपन प्रतिशत है, इसी मुताबिक इस समुदाय को आरक्षण मिलना चाहिए। Jharkhand नगर निकाय चुनाव संविधान के खिलाफ राष्ट्रपति को पत्र। पूर्व सांसद सालखन मुर्मू ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को पत्र लिखकर कहा है कि Jharkhand में नगर निकाय चुनाव संविधान और आदिवासी हितों के खिलाफ है। उन्होंने राष्ट्रपति को लिखे गए पत्र में कहा है कि Jharkhand राज्य निर्वाचन आयोग की अधिसूचना संख्या तीन संख्या एक सौ पचहत्तर बाई दो हज़ार बारह दिनांक सत्रह ग्यारह दो हज़ार बाईस का नगर निकाय संबंधी चुनाव अधिसूचना संविधान की भाग नौ एक के अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जेड सी और भाग दस के अनुच्छेद दो सौ चौवालीस का उल्लंघन करता है। अतः इसको मान्य Jharkhand हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया जा सकता है। आदिवासी सेंगेल अभियान जल्द ही इस पर सार्थक कार्रवाई कर संविधान और आदिवासी हितों की रक्षार्थ कोशिश करेगा। राज्यपाल बोले, भारत में हिंदी का यह हाल क्यों? Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस शनिवार को देवघर पहुंचे। यहां उन्होंने कहा है कि राष्ट्र हमारे लिए सर्वोपरि है। राष्ट्र और राष्ट्रभाषा के प्रति प्रेम जगाना होगा, क्योंकि हिंदी अभी भी राष्ट्रभाषा नहीं बन सकी है, अभी भी राजभाषा है। अब इंजीनियरिंग और मेडिकल में भी हिंदी में पढ़ाई होगी, पुस्तकें उपलब्ध कराई जा रही है। राष्ट्र और राष्ट्रभाषा के प्रति सजग रहना होगा, देश होगा तो हम होंगे। राज्यपाल एक दिवसीय दौरे पर देवघर पहुंचे थे। उन्होंने हिंदी विद्यापीठ बीएड कॉलेज परिसर में इग्नू अध्ययन केंद्र का शुभारंभ किया। बोकारो में डॉक्टर के इंतजार में सात घंटे तक प्रसव पीड़ा से तड़पती रही महिला। Jharkhand के बोकारो में सदर अस्पताल की व्यवस्था पूरी तरह राम भरोसे है। यही कारण है कि शुक्रवार को दिन के तीन बजे अस्पताल पहुंची गर्भवती महिला को रात दस बजे चिकित्सक का इंतजार करना पड़ा। इस दौरान महिला प्रसव कक्ष में तड़पती रही, लेकिन किसी ने उसकी सुध नहीं ली। हालांकि जब अस्पताल के उपाधीक्षक डॉक्टर बीपी गुप्ता को इसकी जानकारी मिली तो उन्होंने चिकित्सकों से बात करते हुए रात में महिला का ऑपरेशन कराकर डिलीवरी कराया। सदर अस्पताल के उपाधीक्षक ने भी इसे कर्मियों की लापरवाही माना है।
उपायुक्त ने Ranchi के विभिन्न बाल गृहों का किया निरीक्षण। Ranchi के उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने शनिवार को Ranchi के विभिन्न बाल गृह, आश्रय, वृद्धाश्रम और संप्रेक्षण गृह का निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान उपायुक्त ने इन सभी स्थानों में व्यवस्था का बारीकी से जायजा लेते हुए संबंधित पदाधिकारियों और बेहतर व्यवस्था के लिए आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए। उपायुक्त ने सबसे पहले बरियातू स्थित करुणा एनएमओ पहुंचे। यहां पहुंचकर उपायुक्त द्वारा संचालक से पूरी व्यवस्था की जानकारी ली गई। बच्चों के खाने पीने, चिकित्सीय जांच, दवाई और शिक्षा के बारे में उपायुक्त ने विस्तार से जानकारी ली। Jharkhand के नौ साहित्यकारों को किया गया सम्मानित। स्पेनिन संस्था की ओर से शनिवार को डॉक्टर सिद्धनाथ कुमार स्मृति और साहित्य गौरव सम्मान समारोह का आयोजन उर्सुलाइन कॉन्वेंट स्कूल के सभागार में किया गया। इसमें वर्ष 2019 का डॉक्टर सिद्धनाथ कुमार स्मृति सम्मान प्रसिद्ध उपन्यासकार व कथाकार डॉक्टर राकेश सिंह को, वर्ष 2020 का सम्मान उपन्यासकार वाल्टर भेगरा तरुण को और वर्ष 2021 का सम्मान डॉक्टर कविता विकास को प्रदान किया गया। सीबीएसई स्कूल दो बार प्री बोर्ड परीक्षा लेंगे। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षा फरवरी या मार्च 2023 में प्रस्तावित है। इससे पहले स्कूल दो प्री बोर्ड परीक्षा ले लेंगे ताकि विद्यार्थियों की तैयारी बेहतर हो सके। इसके लिए बोर्ड की ओर से स्कूलों को निर्देश जारी किया गया है। स्कूल अपनी सुविधा अनुसार फर्स्ट प्री बोर्ड दिसंबर जबकि सेकेंड प्री बोर्ड जनवरी में करा सकते हैं। बोर्ड ने स्कूलों से कहा है कि वे नए पैटर्न के अनुसार परीक्षाएं आयोजित कराएं, साथ ही सैंपल पेपर से संबंधित परीक्षा ली जाए। Jharkhand में लंपी वायरस से बचने की योजना। भारत के कई राज्यों में लंपी वायरस ने गौवंशीय पशुओं, खासकर गायों में तबाही मचाई है। वहीं Jharkhand में यह ज़्यादा मारक साबित नहीं हुआ। बावजूद इसके राज्य के छह जिलों में लंपी स्किन डिजीज की पुष्टि हो चुकी है और करीब बारह पशुओं की मौत भी लंपी डिजीज से हुई है। ऐसे में यह बीमारी राज्य में विकराल रूप न ले, इसके लिए Jharkhand राज्य पशुपालन विभाग ने लंपी स्किन डिजीज को रोकने में बेहतर कारगर साबित हुई और गॉट पॉक्स वैक्सीन की आठ लाख नब्बे हज़ार डोज की खरीद की है और हर जिलों को प्रथम चरण में पैंतीस पैंतीस हज़ार वैक्सीन भेजा गया है, जिसे पशुपालक जिला या प्रखंड पशुपालन पदाधिकारी से संपर्क कर अपने गाय और भैंस को दिलवा सकते हैं। बारहवें Jharkhand जूडो चैंपियनशिप का उद्घाटन। बारहवें Jharkhand जूडो चैंपियनशिप का उद्घाटन शनिवार को नामकुम के R K Anand green ball stadium में किया गया। चैंपियनशिप का उद्घाटन जूडो एसोसिएशन के अध्यक्ष के एन त्रिपाठी, विधायक राजेश कच्छप, जिला परिषद विपिन टोपनो, थानेदार सुनील तिवारी, आंशुमान राय ने दीप प्रज्वलित कर किया।
मौके पर त्रिपाठी ने कहा है कि तीन दिनों तक चलने वाले इस प्रतियोगिता के विजेता राष्ट्रीय स्तर पर आयोजित प्रतियोगिता में भाग लेंगे। प्रतियोगिता में राज्य भर के लगभग 450 प्रतिभागी शामिल हो रहे हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.